रूबिका जी देखिए, सर्वप्रथम तो ये कहेंगे, जो बात आपने भी उठाई और मैं आपकी तारीफ करना चाहता हूं कि आप इस पूरे मुद्दे को धर्म के चश्मे से देख ही नहीं सकते। कोई ये नहीं कह रहा कि आप हिजाब नहीं पहन सकते, आप घर में पहनिए, ड्राइंग रूम में पहनिए, अपनी गाड़ी में पहनिए, सार्वजनिक स्थलों पे पहनिए, कहीं भी पहनिए, लेकिन शिक्षा के जो मंदिर होते हैं, हमारे स्कूल हैं, कॉलेज हैं, यहाँ पे समानता होनी चाहिए और अनुशासन होना चाहिए। ये सर्वोच्च न्यायालय कहता है। और इसलिए अगर समानता और अनुशासन की बात हो और उसको जोड़ दिया जाए कि मैं हिजाब ही पहन के आऊंगी, तो एक बड़ा प्रश्न उठता है। यहाँ विविधताएं हैं, ऐसे भी धर्म है जहां लोग कहते हैं कि हम वस्त्र नहीं पहनेंगे। अगर कोई छात्र ये कहे मैं बिना वस्त्र पहन के ही आऊंगा कॉलेज में, स्कूल में, तो कैसे आप सबको एक साथ रख पाएंगे? इसीलिए रूल्स और रेगुलेशन होते हैं। दूसरी बड़ी बात, संविधान की बात, कर्नाटका एजुकेशन एक्ट जो अभी नहीं आया, 1983 में आया है, इसके रूल्स उच्च न्यायालय की खंडपीठ जिसमें तीन जजेस थे, चीफ जस्टिस थे, और आज सर्वोच्च न्यायालय, सबने एक बात कही कि इसमें हम आपको अनुमति अभी नहीं दे सकते हैं। और ये प्रिजम्पशन होता है वैलिडिटी का कि जो कानून है वो ठीक है, तो प्रथम दृष्टया तो कानून का पालन होना चाहिए। जो लोग आज यहाँ पे अलग बातें कर रहे हैं उनसे पूछिए, आज सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, संविधान, कर्नाटका एजुकेशन एक्ट इसको मानेंगे या नहीं मानेंगे? और तीसरी बात, मैं एक उदाहरण देता हूं। हम चाहते हैं हमारी मुस्लिम बहनें भी रफेल उड़ाएं, वो सर्जन बने। मैं पूछना चाहता हूं, रफेल में अगर वो बुर्का पहन के जाएंगी या हिजाब पहन के जाएंगी, वहां पे तो एक प्रोटोकॉल है, तो आप चाहती हैं कि हमारी बहनें जो एक धर्म विशेष से आती हैं वो आगे ना बढ़ें, और वो सर्जरी करेंगी तो वो हिजाब और बुर्का पहन के करेंगी। हर जगह के प्रोटोकॉल्स होते हैं। आप लड़ाई लड़िए हिजाब की, हम लड़ाई लड़ेंगे उनको आईएएस, आईपीएस, फाइटर जेट बनाने की। और ये विचारधाराओं का फर्क है।
शोएब जामई।
ABP News आपको रखे आगे।